उत्तर प्रदेश के लोग अब यही भगवान से प्रार्थना कर रहे हैं कि ठंड से जल्दी उनको राहत मिले, लेकिन ऐसी राहत मिलने की अभी पाँच दिनों तक कोई उम्मीद दिखाई नहीं दे रही है। राजधानी लखनऊ का मौसम आज बिल्कुल साफ है। आप देख सकते हैं कि मेरे पीछे किस प्रकार पूरा का पूरा आ, आसमान भी साफ दिखाई दे रहा है। कोहरे का नामो निशान नहीं है, लेकिन आसमान में बादल छाए हुए हैं। बुधवार को राजधानी में कई जगहों पर बूंदाबांदी हुई, वहीं गुरुवार को भी ऐसा ही अनुमान लगाया गया है। राजधानी लखनऊ में आ, बर्फीली हवा जरूर चल रही है, जिसके चलते न्यूनतम तापमान में कोई भी सुधार नहीं हुआ है। गुरुवार को राजधानी लखनऊ का न्यूनतम तापमान सात डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया, जबकि अधिकतम तापमान चौदह दशमलव दो डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया था। वहीं उत्तर प्रदेश में मुजफ्फरनगर सबसे ठंडा जिला दर्ज किया गया है, जहां पर न्यूनतम तापमान तीन दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है। पूरा पश्चिमी यूपी इन दिनों कोल्ड डे की स्थिति में है और ख़ास तौर से यहाँ पर शीतलहर जारी है। शीतलहर से लोगों को राहत नहीं मिल पा रही है। लोग दिन में अलाव का सहारा ले रहे हैं। धूप हल्की सी ज़रूर निकलती है, लेकिन वो भी मामूली ही दिखती है। जितने देर तक धूप रहती है, लेकिन उसके बाद भी फिर गलन शुरू हो जाती है और राजधानी के लोगों को फिर वही शीतलहर का कहर का सामना करना पड़ रहा है। उत्तर प्रदेश में शीतलहर के चलते बच्चों के आठवीं तक के स्कूल बंद चल रहे हैं। पिछले 18 दिनों से यही हाल है। सर्दी का सितम कम नहीं हो रहा है। अब तो लोग यही मना रहे हैं कि कब हमें राहत मिले। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के मुताबिक 23 जनवरी तक सर्दी ऐसे ही लोगों को सताएगी। 23 जनवरी के बाद कुछ स्थिति सुधर सकती है। वहीं अगर कोहरे की बात करें तो पूरा पश्चिमी यूपी कोहरे के चलते अलर्ट में रहेगा। यहाँ पर घना कोहरा छाया रहेगा, जबकि पूर्वी यूपी में इस तरह की संभावना कम जताई गई है। कोहरे और मौसम के में बढ़ रही आर्द्रता के चलते अगर देखा जाए तो सरसों की फसल में रतुआ लोग लगने की संभावना बढ़ गई है। कृषि वैज्ञानिकों का कहना है कि इस बीमारी से बचाव के लिए किसानों को नियमित तौर पर फसलों का निरीक्षण करें और ऐसे लक्षण दिखाई देते ही तुरंत कृषि वैज्ञानिक से संपर्क करके उपाय करें। यही हाल आलू के किसानों का भी है, जहां पर साठा जो साठ दिन में तैयार होता है आलू, उसकी खुदाई तो चल रही है, लेकिन आलू की ऐसी कई प्रजातियां हैं जो आ, 80 से 90 दिन पर खुदाई होती है, उनके लिए ये खतरा बढ़ गया है। दूसरी फसलों के लिए इस तरह का कोई खास नुकसान नहीं बताया गया है। dharmendrasingh, Kisan Tak, लखनऊ।